Hey guys, welcome back to fashion maker. मैं हूँ राज और आप देख रहे हो fashion maker यूट्यूब चैनल। तो मैं आप लोगों के लिए एक चीज़ बता दूं कि मैंने अभी अभी एक वीडियो डाली थी जो कि एक स्टीम आयरन के ऊपर था, और आप सबकी डिमांड थी कि मैं fashion design में क्या क्या चीज़ यूज़ करते हो, अगर आप एक फैशन डिज़ाइनर हो तो क्या क्या चीज़ आप यूज़ करते हो, और मैं जो यूज़ करता हूँ वो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी मैंने एक चीज़ के ऊपर वीडियो बनाया है, वो है स्टीम आयरन के ऊपर। वो स्टीम आयरन आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है कि आप अच्छे गाउन्स बनाओ या फिर कुछ भी ड्रेस बनाओ तो वो स्टीम आयरन आपको चाहिए होता है। अगर आप एक फैशन डिज़ाइनर हो और अच्छा गाउन्स बनाते हो तो आप वो चीज़, आपने वो चीज़ देख लिया होगा। उसके बाद जो आता है, उसके बाद आता है एक mannequin के ऊपर। आपका किसी का कमेंट आया था मेरे पास कि भाई mannequin के ऊपर बताओ, dummy के ऊपर, कि ये क्यों ज़रूरत होता है और क्या क्या फ़ायदे हैं इसके ऊपर। तो भाई पहली बात तो ये है कि आप अगर एक डिज़ाइनर लाइन में जा रहे हो और आपके पास mannequin नहीं है तो फिर आपका कोई मतलब ही नहीं है। अगर आप डिज़ाइनर लाइन में जा रहे हो तो आपको तो mannequin चाहिए ही चाहिए, ये तो कोई बोलने वाली बात है ही नहीं। आपको एक mannequin तो ज़रूर रखना है। तो ये दूसरा चीज़ है mannequin की। तो ये मैं mannequin के ऊपर बताने वाला हूँ आपको, I hope आपको पसंद आएगी, तो आप देखना। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि mannequin आपको चाहिए अगर आप एक डिज़ाइनर लाइन में जा रहे हो तो। आप अगर स्टार्टिंग किए हो, थोड़ा बहुत स्टार्ट कर रहे हो तो आपको थोड़ा बहुत नॉलेज है, आपके पास अभी नहीं है, काम चल रहा था, बट अगर आपको थोड़ा ऊपर जाना है, अच्छे डिज़ाइन बनाने हैं, तो फिर आपको mannequin लेना है। और mannequin भी बहुत तरीके का होता है। एक mannequin होता है जो डिस्प्ले के लिए होते हैं, उस पर सिर्फ कपड़े पहना के आप सिर्फ डिस्प्ले पे रख दो तो बाहर से जो दिखता है, मतलब यूज़ के लिए, सिर्फ आपने वो पहनाने के लिए वो यूज़ किया है, कपड़े को पहनाने के लिए आपने वो यूज़ किया है। <clears throat> लेकिन दूसरा जो dummy होता है, mannequin होता है, उसके ऊपर काम करने के लिए होता है। तो उसका जो होता है ये प्लास्टिक, बहुत हार्ड प्लास्टिक होते हैं इसके अंदर, और उसके ऊपर जो ये फैब्रिक लगा हुआ है ये भी बहुत अच्छे क्वालिटीज़ के होते हैं। तो इसके ऊपर जैसे कि सभी डिज़ाइनर लोग काम करते हैं, ये पिन से, ये टाचनी है, ये टाचनी से काम करते हैं। और इसको कपड़े हम लोग लगाते हैं, यहाँ पे अपने कुछ वीडियोस में देखा होगा, इस पे कपड़े लगाते। तो वो mannequin और ये mannequin में बहुत डिफरेंस है। वो आपको बहुत सस्ता मिल जाता है, ये थोड़ा महंगा मिलता है। अगर आपको ये mannequin ऑनलाइन परचेस करना है तो मैंने जो अमेज़न का लिंक है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अगर आपको ऑनलाइन परचेस करना है ये mannequin हम लोग इसको dummy बोलते हैं, डेली यूज़ के लिए इसको dummy बोलते हैं, mannequin नहीं जाते उस पर। अगर आपको ये dummy ऑनलाइन परचेस करना हो तो इसका जो वेस्ट अमेज़न लिंक है उसको मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अगर आप फ्यूचर में कुछ बड़ा करना चाहते हो, अच्छा बनना चाहते हो और हेवी डिज़ाइन बनाना चाहते हो तो आपको एक mannequin तो चाहिए ही है। तो अगर आपके पास वो mannequin नहीं है तो आप ये mannequin dummy ज़रूर परचेस कर सकते हो और इसका लिंक मैंने डाल दिया है, आप चाहो तो उस पर जाके परचेस कर सकते हो। और अगर आप लोकल मार्केट पे जाते हो, आपको नॉलेज है mannequin की dummy की, तो आप लोकल मार्केट से भी ले सकते हो, आप देख के ले सकते हो। बाकी देने के टाइम तो सब वही बोलते हैं, बट काम करो ना आप तो उसमें एक साल के बाद वो कुछ काम का नहीं रह जाता। मतलब मैंने अपने लाइफ में बहुत mannequin यूज़ किया है, dummy यूज़ किया है काम करने के लिए, और मेरे हाथ से 3 में dummy जो है वो टूट चुका है, ऑलरेडी टूट चुका है, डैमेज हो चुका है। उस पर हम लोग जो काम करते हैं, और ऐसा नहीं है, मैंने बहुत से लोगों को देखा है जैसे कि जिसने कभी mannequin पे काम ही नहीं किया हो तो वो क्या करते हैं, ये टाँच नहीं होता है ना, तो सीधा इसको ये प्लास्टिक पे होल्ड कर देते हैं। तो ऐसा तो मेरे से नहीं होता है। और आपको इस पे टाँचनी कैसे अटैच करना है कि ये प्लास्टिक है अंदर, तो ये प्लास्टिक पे नहीं जाना चाहिए, ये थोड़ा तिरछा जाएगा और प्लास्टिक के बाजू में से वो स्लिप होके नीचे जाएगा और ये कपड़े पे अटैच करेगा। और ये बहुत अच्छा क्वालिटी का mannequin है जी, इस पर आप प्लास्टिक में चाहो तो भी इस पर डाल नहीं सकते because ये बहुत ज़्यादा हार्ड है। और वो जो mannequin है जो सस्ते वाले होते हैं उसमें सीधा वो होल पड़ जाता है, होल हो जाता है और धीरे धीरे वो अंदर का जो प्लास्टिक होता है वो ख़राब होता जाता है और एक टाइम पे वो टूट जाता है। और इसका जो एडजस्टेबल ये होता है, शोल्डर एडजस्टेबल होता है, ये ऐसा प्रेस करो तो ये कम हो जाता है। इस पर आप कपड़े को उतारने के लिए काम आएगा और काम नीचे डालने के लिए काम आएगा। और वो जो dummy है, एक तो बहुत से dummy पे ये चीज़ होता नहीं है, ये फिक्स ही होता है। तो उस पर अगर आप काम करो तो नॉर्मल आपको कपड़े के लेंथ कटिंग करने के लिए वो चीज़ आपको सही रहेगा। बट अगर आप प्रोफेशनल एक डिज़ाइनर बन रहे हो तो आपको वो dummy नहीं चलेगा, आपके लिए ऐसा वाला dummy होना चाहिए। और ये वाला dummy पे भी आपको बहुत से क्वालिटी मिल जाते हैं, जो आप इस पर ये शोल्डर एडजस्टेबल करने जाओ तो यहाँ से भी ये फट जाता है। जो मेरा जो नॉलेज है वो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ और मेरे साथ ये चीज़ हो चुका है, इसके लिए मैं आपको बोल रहा हूँ। अगर आप एक अच्छा dummy ढूंढ रहे हो तो आप इस तरीके का dummy ले सकते हो। तो इसमें क्या होता है, आप इसको कोई भी ब्लाउज़ होता है, कोई भी ड्रेस होता है, आप इसके ऊपर से इसको कम करके इसको पहना सकते हो। और उसके बाद आप अगर आप ये खोल दो तो फिर ये फिटिंग्स में आ जाते हैं, सही है। और इसका dummy का जो साइज़ की जो मेज़रमेंट होता है, जैसे कि अगर आप ये 10 नंबर लेते हो, जैसे dummy के भी बहुत से साइज़ होता है, आप ये 10 नंबर होता है, 36 की साइज़ जो रेगुलर साइज़ होता है, जो मॉडल्स के साइज़ होते हैं, तो ये 36 का अगर आप साइज़ लेते हो, मतलब मैं तो ये रिक्वायरमेंट करूँगा अगर आप एक dummy अगर अभी ले रहे हो तो फिर आपको 10 नंबर लेना चाहिए। इसका रीज़न मैं बता रहा हूँ, जैसे कि ये 36 का साइज़ है और ऑलमोस्ट जो ज़्यादा ड्रेस बनते हैं वो 36 साइज़ में बनते हैं। अगर आप 36 की साइज़ में dummy पे अगर काम कर रहे हो तो ये बनने के बाद अगर साइड वो एडजस्ट नहीं करते हो तो फिर ये 34 में भी आ जाता है। मेरा मतलब ये है अगर आप 34 का भी ड्रेस इसमें बनाना चाहो तो भी बना सकते हो, और ये 36 का साइज़ है तो आप इस पर 38 पे भी जा सकते हो, 40 पे भी जा सकते हो। तो ये बेस्ट ऑप्शन है 10 इंच वाला, 10 नंबर वाला dummy, जो कि आपको रेगुलर यूज़ में ये ज़्यादा होगा। और आपके पास अगर मतलब इन फ्यूचर अगर आप दो ले रहे हो तो आपको एक 34 का लेना चाहिए, क्योंकि जो थिंक होते हैं लोग उसका ड्रेस बनाने के लिए 34 की साइज़ हम लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो और सबसे बेस्ट है अगर आप एक dummy लेना चाह रहे हो तो आपको 10 नंबर का dummy लेना चाहिए, और ये वेस्ट होता है। और मैंने आपको बताया कि आपको कैसा क्या क्या देखना होता है। और एक चीज़ मैंने बताया, अभी बहुत सी चीज़ बाकी है, जैसे कि ये एक चीज़ हो गया, वो बहुत से dummy पे नहीं आता है, और जिसमें ये आता है उसमें भी क्वालिटी होते हैं अच्छा, मतलब थोड़ा हेवी वाला, थोड़ा लो क्वालिटी वाला। तो अगर आप ले रहे हो तो एक ही बार में एक अच्छा क्वालिटी वाला लेना, ये बहुत ज़्यादा मतलब स्मूथ ये हो जाता है, बहुत से dummy पे अटक भी जाता है और फिर इधर उधर भागते हैं, तो वो चीज़ आप देख के लेना। और दूसरा एक चीज़, जैसे कि ये dummy है, ये चारों तरफ रोटेट होना चाहिए, बहुत से dummy पे नहीं होता है। और एक चीज़ जैसे कि इधर एक नीचे एक स्टैंड दिया हुआ है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये स्टैंड को अगर आप प्रेस करो तो ये dummy इजीली ऊपर होता है, इजीली नीचे जाता है। इसको लेंथ एडजस्टेबल करने के लिए ये नीचे भी जाता है, ऊपर भी जाता है। और जो लोग ड्रेपिंग्स वगैरह का काम करते हैं, अगर dummy पे बहुत ज़्यादा काम करो, कोई पे कुछ हैंडवर्क है उसको आप अटैच कर रहे हो बॉडी पे, बहुत टाइम होता है तो आपको बैठ के करना होता है, तो आप तुरंत उसको बैठ के इसको प्रेशर करो तो ये नीचे हो जाता है। तो ये एक चीज़ है जो सबसे ज़्यादा dummy पे यूज़ होता है, ये वो है लेंथ को एडजस्ट करने के लिए। तो ये सबसे बड़ी ज़रूरी चीज़ होता है। और बहुत बहुत से dummy पे वो चीज़ नहीं होता, उसमें एक स्क्रू होता है, वो स्क्रू को आप लूज़ करो तो ऊपर और नीचे होता है, उसमें बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है, वो काम के टाइम पे आपको बोरिंग फील करेगा। तो वो चीज़ आपको नहीं लेना है, आपको इस तरीके का dummy लेना है जो नीचे से एडजस्टेबल होता है बहुत ही ईजीली से। और हाँ, और एक चीज़ साइज़ के बारे में मैं बोल रहा था, बहुत से dummy पे होते हैं <clears throat> sorry, कुछ अजीब सा साइज़ हो जाते हैं, जैसे कि जो अगर अच्छे क्वालिटीज़ के नहीं होते हैं, उसमें क्या होता है कि आपके चेस्ट की साइज़ और इधर की साइज़ वो सब अलग ही होते हैं। मतलब मेरा कहने का मतलब है कि अगर आप dummy ले रहे हो काम करने के लिए तो एक अच्छा साइज़ का dummy लो, और जो आपको थोड़ा बहुत नॉलेज मिले तो वो लो। और मैं तो कहूँगा कि मैंने जो अमेज़ोन का लिंक डाला वो ये dummy है, क्योंकि इसको भी मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था। ये मेरे पास 3 साल हो गया मेरे को ये, अभी तक चल रहा, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ इस पर थोड़ा सा ये ऊपर साइड में यहाँ पे थोड़ा सा जंग लग गया, because इसमें बहुत ज़्यादा हमने काम किया है और कुछ पानी वगैरह कुछ लगा होगा, कभी हम इसको साफ़ भी करते हैं। और एक चीज़ और आपको बता दूँ कि इसके ऊपर जो ये क्लोथ लगा हुआ है ये बहुत ही अच्छे क्वालिटीज़ का क्लोथ है और ये फटते भी नहीं है ना उखड़ता भी नहीं है। बहुत से dummy पे क्या होता है कि आप ये पिन लगाते लगाते ये कपड़े भी उखाड़ के बाहर आ जाते हैं, लेकिन अभी भी आप इस पर देखो तो कहीं पे भी आपको लगेगा नहीं कि ये अंदर से कपड़े बाहर आ रहे हैं। जैसे कि हम लोग कपड़े पे फ्यूजिंग करते हैं तो कभी अच्छे से पेस्ट ना होता हो तो वो फ्यूजिंग से बाहर आता है। तो ये कपड़े dummy पे अभी तक वो चीज़ है नहीं। और ये इसमें मैं 3 साल से काम कर रहा हूँ, इसका प्रूफ मैं बताऊँ कि ये देखो आप, इसका इधर साइड आप देख के देख सकते हो कि ये कितना पुराना हो चुका है, लेकिन इसकी जो बॉडी है, इसकी जो वर्क ओवरऑल जो वर्किंग कंडीशन है उसमें अभी तक कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। और मैं क्या बोल रहा था, हाँ, इस पर इसकी जो बॉडी है इस पर आप चौक से मार्किंग कर सकते हो। जैसे कि अगर आप कहीं पे कुछ काम कर रहे हो, आपने इसके ऊपर कपड़े फिट्स कर लिए, आपको ऐसा कट्स देना है, कुछ भी देना है, ये साइड की मार्किंग करना है, कहीं पे ये प्रिंचेस की मार्किंग करना हो, कुछ भी करना हो, तो इसके ऊपर आप चौक से अपना डिज़ाइन बना सकते हो। जैसे कि हम लोग ऐसा कुछ भी डिज़ाइन बनाते, कुछ भी राफली मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ, कुछ किया नहीं इसमें मैं। और इसको आप थोड़ा सा कपड़े भिगो के इसको साफ भी कर सकते हो। जैसे कि ये बैग्स की डिज़ाइन होते हैं, कभी कभी आप कंफ्यूज हो जाते हो जो बहुत ही हेवी होते हैं, तो आप इसको, ये आपका सेंट्रल लाइन से ये आधा पार्ट में आप कोई भी कुछ कैसा भी आप डिज़ाइन इस पर बना सकते हो, साइड कट वाला कुछ भी, मतलब आप इस पर ड्रॉ करके कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ जो मेरे अभी मेरे माइंड पे आया था मैंने आपको बताया। और आगे और भी बता दूंगा, कुछ छूट गया हो और भी कुछ मेरे दिमाग पे अभी आएगा तो मैं बताऊंगा आपको। जैसे जैसे मैं अभी जो मेरे नॉलेज में था वो मैंने बता दिया। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मैं शेयर कर पाया। और अगर आप एक dummy पे इन्वेस्ट कर सकते हो तो आप ज़रूर करिए, और आपको इन फ्यूचर बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। और अगर आप dummy ऑनलाइन परचेस कर रहे हो तो आप ये लिंक से भी परचेस कर सकते हो, ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी ढूंढने में आपको। तो अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मैं फैशन डिज़ाइन के बारे में कुछ टिप्स आपको दूंगा और ड्रेस भी बना के बताऊंगा। हर चीज़ धीरे धीरे सब हो जाएगा, अभी तो मैं स्टार्ट किया है और सब चीज़ आपको मिल जाएगा। बहुत से यूट्यूब चैनल आपको देख रहा होगा यूट्यूब पे जो फैशन डिज़ाइन के नाम पे आपको बहुत कुछ बता रहे हैं, लेकिन आप खुद समझ जाएंगे कि कौन क्या है नहीं है, और आपको किस तरीके का कहाँ पे किसको फॉलो करना है और क्या आपसे सीखना है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर आप चैनल पे आना चाहते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हो इस चैनल पे। आगे आपको बहुत सी इन्फॉर्मेशन चीज़ मिलती रहेगी, इन फ्यूचर आपको हर चीज़ मिलती रहेगी। अभी मैं नेक्स्ट वीडियो बनाने वाला हूँ मेज़रमेंट के ऊपर कि आप कैसे मेज़रमेंट लेंगे और किस तरीके से प्रॉपर मेज़रमेंट लिया जाता है, कि आपको क्या क्या चीज़ नोट करना होता है, आप कहाँ से क्या लेंथ लेंगे और क्या नाम होता है, और हर चीज़ मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ जितना मेरे से हो पाएगा। तो वो वीडियो भी आप देखना, और I hope आपको वीडियो पसंद आई। तो तब तक के लिए वो वीडियो भी ज़रूर देख लेना। तो मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।